जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी। और दोस्तों आज का जो वीडियो है, मेरे बहुत भाइयों की जो डिमांड थी कि सर joining letter पे बनाओ, आपका जो joining letter है उसको दिखाओ या joining letter पे बनाओ। तो दोस्तों ये पूरा का पूरा वीडियो आपका joining letter पर है। ये joining letter में क्या क्या लिखा हुआ आता है, दो पेज का आपका ये joining letter जो मेरा joining letter है ये, तो इसमें क्या क्या इंस्ट्रक्शन लिखे हुए आते हैं, क्या क्या डिटेल्स लिखी हुई होती है और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स, यानी यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए उसकी डिटेल है नीचे, जिससे आपका रिकमेंड होता है joining letter, उसके साइन है दोस्तों। तो आज का मेरा ये पूरा वीडियो, इस वीडियो में मैं आपको बता दूंगा कि इसमें क्या क्या आपकी जो सावधानियां बरतनी है, क्या क्या सावधानी की गारंटी मतलब आपको उधर से चाहिए, उनकी तरफ से क्या क्या इंस्ट्रक्शन आते हैं joining letter में, तो आपको किन किन चीज़ों की गलतियां नहीं करनी। अगर वो गलतियां अभी भी आपके डॉक्यूमेंट्स में या इनके जो इंस्ट्रक्शन आते हैं अगर उसमें आप फुल्ली फाई फिल नहीं करते हो तो क्या क्या हो सकता है। इसमें टोटल लिखा हुआ रहता है आपके ज्वाइनिंग का, या उसके बाद किस वजह से आपको घर भेज सकते हैं, किस वजह से नहीं भेज सकते, टोटल ड्यूटी ड्यूटी के बारे में सब कुछ लिखा हुआ था दोस्तों। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरी पूरी इस पूरा joining letter पढ़ के एक एक लाइन कि इसमें क्या क्या लिखा हुआ है पूरा का पूरा पढ़ के बताऊंगा कि एक एक लाइन क्या क्या लिखा हुआ है, उसका मीनिंग क्या है। पूरा का पूरा joining letter इंग्लिश में आता है, पहली बात तो ये। तो दोस्तों साथ ही बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो इस पर सब्सक्राइब कर लिए। अगर आप नई वैकेंसी की तैयारी कर रहे हो एस एस सी जी डी की या आर्मी की किसी की भी, तो मैं फिजिकल रिटर्न से संबंधित वीडियो बनाता रहता हूं। और S S C G D दो हज़ार अठारह से संबंधित मैंने काफ़ी सारे वीडियो बना रखे हैं। सी सी ए पी एफ में आपको सबसे बेस्ट चॉइस कौन सी होनी चाहिए, कौन सी पैरामिलिट्री सबसे बेस्ट है, इसके बारे में वीडियो बना रखे हैं मैंने, जिनके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा। और साथ में अगर आप इस वीडियो पर सबसे ज़्यादा लाइक होने चाहिए मेरे, क्योंकि बहुत मेहनत से मैं ये joining letter जो मेरा है तीन चार साल पुराना कहीं से लेके आया हूँ आपके लिए। तो अब आपको मैं बताता हूँ कि इसमें लिखा क्या क्या हुआ है, एक एक लाइन बताता हूँ मैं आपको दोस्तों। सबसे पहले जो आपका joining letter आता है उसका ऊपर का जो डाक वाला जैसे आएगा वो इस बार बताने कि ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों साइड से आ सकता है। इस बार हमेशा ऑफलाइन आता, हमारे टाइम में ऑफ ऑफलाइन ही आया था, लेकिन अब इस बार बता रहे हैं कि कोरोना की वजह से आपका ऑनलाइन भी आ सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले इस पर लिखा हुआ रहता है कि office of the director inspector general of police group centre, जिस ग्रुप सेंटर में आपकी नियुक्ति होगी उस ग्रुप सेंटर का आगे नाम आ जाएगा। यहाँ पर मेरे ग्रुप सेंटर का नाम है सबसे ऊपर ऊपर जो दोस्तों लिखा हुआ आता है। तो दोस्तों बता दूं, डायरेक्टर इंस्पेक्टर जनरल मतलब डी I जी, उनकी तरफ से ही आता है। फिर उसके बाद में टू, फिर रोल नंबर, आपके जो पेपर में रोल नंबर है रोल नंबर, फिर आपका नाम, आपके फादर का नाम और आपका एड्रेस इधर लिखा हुआ रहता है दोस्तों, आपका ये डिटेल। अब इसके बाद में ये थोड़ी सी मैं आपसे छुपा रहा हूँ क्योंकि ये मेरा है। इसके बाद में सब्जेक्ट आपको बड़े बड़े अक्षरों में दिख जाएगा दोस्तों, सब्जेक्ट, आपको अच्छे से नहीं, साइड में देख ही रहे हो आप, साइड में देख रहे हो, आपको पूरा अच्छे से क्लियर नहीं हो रहा तो मैं पढ़ के बता रहा हूँ। सब्जेक्ट फिर लिखा हुआ है, सब्जेक्ट सब्जेक्ट में क्या लिखा हुआ है, offer of appointment for the post of constable general duty in C R P F. अगर आप बी एस एफ में तो लिखा हुआ आएगा बी एस एफ, अगर आप I T B P में तो लिखा हुआ आएगा I T B P, यानी आप जिस भी डिपार्टमेंट में, अगर सी I S F में तो लिखा हुआ आएगा offer of appointment for the post of constable duty C I S F, इस प्रकार से लिखा हुआ आएगा। इसके बाद में जो इनके इंस्ट्रक्शन है, आप अगर इनको फुल्लीफाई फिल करते हो तो ही ज्वाइन करना, इनका कहने का मतलब ये आता है, यहाँ पर लिखा हुआ आता है दोस्तों। इसमें लिखा हुआ as a result of successfully qualification written examination by the Staff Selection Commission and competition of the recruitment process you have been allotted for estimated in C R P F. According your provisional selected as appointment as constable general duty in C R P F, the post is properly temporary but likely to continue. इसमें लिखा हुआ है कि आपके जो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से आप जो एग्ज़ाम क्वालिफाई करके इसके अंदर ज्वाइन किए हो, तो आपको बता दे रहे हैं कि अभी आपका जॉब टेम्परेरीली है, मतलब पूर्ण रूप से स्थायी नहीं है, यानी अस्थायी है, लेकिन ये कंटिन्यू चलता रहेगा, ऐसा नहीं कि आपको बाहर निकाल दें। अब ये टेम्परेरी क्यों है, इसके बारे में हम आगे इंस्ट्रक्शन लिखे हुए हैं, उनको पढ़ेंगे दोस्तों। यानी इसमें लिखा हुआ कि आप जो एग्ज़ाम क्वालिफाई करके आए हो उसके अनुसार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के अनुसार जो आपको जॉब मिली है सी आर पी एफ, मतलब आपकी चॉइस के अनुसार जो सी आर पी एफ मिली है, तो इसमें अभी आपका ये जॉब है, ये लिखा हुआ है टेम्परेरी, मतलब अस्थायी रूप से, बट लाइकली कंटिन्यू, लेकिन ये कंटिन्यू चलता रहेगा। अब इसके बाद में the pay scale of constable general duty as per seven C P C, मतलब जो सातवां पे कमीशन है उसके according pay matrix three and is R S इक्कीस हज़ार सात सौ, मतलब बेसिक पे स्टार्टिंग में इक्कीस हज़ार सात सौ एज ऑन डेट, यानी जिस दिन से आप ज्वाइन करोगे उस दिन से। इसके अलावा in additional of this you will be intimated of the dressness allowance, ration money, washing allowance and other allowance, यानी जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय को जो भी मिलता है वो आपको भी जिस डेट से आप ज्वाइन करोगे उस डेट से मिलने लग जाएगा। अदर अलाउंस बेनिफिट्स एज, मतलब जो सी आर पी एफ के जो जवानों को मिलता है उसके हिसाब से आपको मिल जाएगा, यानी जो सी आर पी एफ को मिलता है वो आपको भी मिल जाएगा। इसके जो तीसरी टर्म्स एंड कंडीशन, यानी इसके जो कंडीशन और टर्म्स क्या क्या है दोस्तों, अब मैं पढ़ के बताने वाला हूँ आपको एक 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 कि इसके जो टर्म्स और कंडीशन क्या क्या है, तो आप अच्छे से सुनना और फिर मैं हिंदी में बता दूंगा। The post is complete as a properly temporary but likely to continue, यानी अस्थायी रूप से आपको ये पोस्ट दी जा रही है, लेकिन ये लाइकली मतलब चलती रहेगी, बट तो मतलब पूर्ण रूप से ये टेम्परेरी नहीं है। अब इसमें कंडीशन क्या है, on appointment to the said post you will be Be on the probation for a period of two year, यानी दो साल का इसमें प्रोबेशनल पीरियड होता है जब तक आपका ये जॉब मतलब टेम्परेरी रहता है। ये सबसे पहली लाइन लिखी होती है। On successful complete of the period of probational you will be consider for the confirmation, यानी अगर आप दो साल का जो प्रोविजनल पीरियड कंप्लीट कर लेते हो उसके बाद में आपका ये जॉब कंफर्म हो जाएगा दोस्तों। Your service are able to be terminated as the appointment authorise without any reason on the month of notice during in the intimated period of two year according with the Central Civil Service temporary rules उन्नीस सौ पैंसठ। अगर दो साल के अंदर आपका जो टेम्परेरी पीरियड होता है इसके अंदर आपको मतलब कुछ गलत पाया जाता है या कुछ भी ऐसी कार्रवाई मतलब कुछ गलत होता है, वेरिफिकेशन या कुछ भी गलतियां होती है या किसी भी कारणवश, तो आपको अगर घर भेज दिया जाएगा केवल एक महीने का सर्टिफिकेट देके। और ये रूल है उन्नीस सौ पैंसठ का, उसके हिसाब से मतलब आपको घर भेज दिया जा सकता है प्रोविजनल कार्ड अगर आप अच्छे से पूरा नहीं करते हो, अगर उसमें कुछ भी कमियां पाई जाती है। The appointment carries it the ability to serve anywhere in India outside of India, कि आपको अपॉइंटमेंट किया जा रहा है मतलब आपको सर्विस दी जा रही है कि आपसे कहीं पे भी इंडिया में ड्यूटी ली जा सकती है और इंडिया से बाहर भी ड्यूटी ली जा सकती है। ये इसकी पहली कंडीशन है। दूसरी कंडीशन है ये, इसमें ये लिखा हुआ है दोस्तों, the appointment carries with the liberty to serve anywhere in India और अदर स्टेट, मतलब आउट ऑफ इंडिया आपको मतलब कहीं पे भी सर्विस कराई जा सकती है। इसके लिए आपको मतलब मान्य है तो ही आप ज्वाइन करना है, ये दूसरी कंडीशन। तीसरी कंडीशन इसकी क्या है, on joining this organisation you will be government under the C R P F act, यानी सी आर पी एफ के जिस एक्ट से मैं जमा हूँ उसके अनुसार उन्नीस सौ पचपन other recruitment rules notify armed for the time to time. This joining will be regulate for the date of your joining. You have follow rules, order and other instruction related to service condition issued by the department for the time to time. अगर आप C R P F join करते हो तो आपको सी आर पी एफ के जितने भी रूल्स है वो फॉलो करने पड़ेंगे, और आपके जितने, अगर आप बी एस एफ में हो तो मतलब वो सभी का आप लेके चलना, B S F C I S F कहीं पे भी हो, मतलब आपको जो भी रूल है वो फॉलो करना ही पड़ेगा। इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि आपको वो रूल फॉलो करना पड़ेगा, जो भी डिपार्टमेंट का आपका रूल होगा ऑर्डर फॉलो करना पड़ेगा। You will be required to the undergo basic training at the any of the training institution, मतलब सी आर पी एफ के किसी भी ट्रेनिंग सेंटर में आपको एक बेसिक ट्रेनिंग दी जाएगी। If you are not able to complete, यानी अगर आप ट्रेनिंग कंप्लीट नहीं कर पा रहे हो successfully, your service is liable to be terminated. अगर आप ट्रेनिंग अच्छे से नहीं कर पाते हो, मतलब कंप्लीट नहीं कर पाते हो, तो आपको वापस घर भेज दिया जा सकता है, यानी आपका जॉब समाप्त कर दिया जा सकता है। इसलिए आपको ट्रेनिंग अच्छे से पास करनी है। इसीलिए मैं बोलता हूँ दोस्तों कि अगर आप घर पर हो तो आप सेफ रहिए। अब कई लोग बोल रहे हैं आप डरा रहे हो, तो मेरे को बोला वीडियो में कि आप डरा रहे हो, तो ये इसमें लिखा हुआ है जब मैं बता रहा हूँ, तो इसलिए आज मैं आपको प्रूफ के साथ बता रहा हूँ। और आपको अगर फिर भी चाहिए तो मैं इसका जो फर्स्ट फोटो है वो मेरी जो पोस्ट है उस पर डाल दूंगा, आप वहाँ पे भी जाके पढ़ लेना अगर आपको कोई शक हो तो। ये जाईनिंग लेटर में लिखा हुआ है, डरा नहीं रहा हूँ इसीलिए बता रहा हूँ। अगर घर पे हैं तो सेफ रहिए, आपकी ज्वाइनिंग आने वाली। अगर आप ट्रेनिंग अच्छे मतलब कंप्लीट नहीं कर पाते तो आपको घर भेज देते, लेकिन सीधा एक घर नहीं भेज देते हैं, आपको मौके दिए जाते हैं। मतलब एक बार नहीं कर पाए किसी चीज़ को, दोबारा मौका, दोबारा नहीं कर पाए दोबारा मौका, मतलब ऐसे तीन चार बार तक आपको मौके दिए जाते हैं, तब तक आप ट्रेनिंग पास कर लोगे, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर किसी कंडीशन में आपके हाथ पैर के लग जाती है तो उसका टाइम अलग से दिया जाता है, उसको तैयार करने फिर आपको ट्रेनिंग कराई जाती है। तो ट्रेनिंग आप पास कर लोगे, आपको इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसमें लिखा हुआ ज़रूर है कि अगर आप ट्रेनिंग पास नहीं कर पाए तो आपको घर भेज दिया जाएगा, लेकिन हाँ इसके लिए मौके मिलते हैं, मतलब तीन चार मौके तक आपको मिलते हैं, तब तक कोई हर एक बंदा कर ही लेता है। अगर किसी के पैर पूर के कहीं चोट भी आ जाती है तो वो भी कर लेता है। और अगर आपके कोई क्वेश्चन रह जाते हैं इससे संबंधित तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करूँगा रिप्लाई करने की। नहीं तो मैं इंस्टाग्राम का लिंक मेरा हमेशा देता हूँ वीडियो के नीचे, तो उधर आप इंस्टाग्राम पर मेरे को मैसेज कर सकते हो। तो दोस्तों उधर मैं रिप्लाई करने में टाइम लग रहा है आपको, उसके लिए भी क्षमा चाहता हूँ, थोड़ा सा टाइम लगता जाता है, तो आप पेशेंस बनाए रखें। You will be required under, ये तो बता दिया मैंने। अब पांचवी जो condition, if you intimated to resign for the service before complete of ten year of regular service, मतलब कि आप दस साल से कम अगर सर्विस करते हो, उससे पहले छोड़ते हो तो आपको ट्रेनिंग का पूरा खर्चा देना पड़ेगा, साथ में आपको तीन महीने की आपकी पेमेंट रिस्क अलाउंस के सहित जमा करानी पड़ेगी। अगर आप दस साल से पहले सर्विस छोड़ते हो तो जब जो लोग बोल रहे थे ना क्या सर ज्वाइन करके हम छोड़ सकते हैं, तो आपकी जितनी अगर ट्रेनिंग में छोड़ते हो तो जितनी ट्रेनिंग हुई है उतनी ट्रेनिंग का आपको खर्चा जमाना पैसा जमा करना पड़ता है विथ तीन महीने की पेमेंट के साथ। ये इसमें लिखा हुआ है दोस्तों। On joining the post of offered you must meet of the eligibility condition be the suitable of post of respect under provisional of the relevant recruitment rules, यानी जो भी आपके रिक्रूटमेंट के जो रूल्स है उसके अंडर आपको ये ज्वाइनिंग दी जा रही है दोस्तों। The C R P F has no eligibility in the case of any injury, incident, accident during the transit journey period of the joining. अगर आप घर से जब तक ज्वाइनिंग करते हो उसके बीच में आपको कोई भी इंजरी, कोई भी एक्सीडेंट होता है, मतलब आप घर से चल कर आते हो, तो उसके लिए ये डिपार्टमेंट जिम्मेदार नहीं होगा, आपको एक पैसा भी नहीं मिलेगा, किसी प्रकार की इनकी जिम्मेदारी भी नहीं है। जब तक आप ग्रुप सेंटर में ज्वाइन नहीं कर लेते तब तक डिपार्टमेंट की तरफ से आपको कोई भी, मतलब इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि तब तक इनकी कोई जिम्मेदारी नहीं है दोस्तों। On appointment to the said post you will be have undergo basic training of the एक सेटिस्फाइड पीरियड के लिए। In case you are the injury during the period of basic training, मतलब बेसिक ट्रेनिंग में अगर आपको कोई चोट लग जाती है, are declare as the Permanently incident of the service in C R P, your service will be able to be terminated at any without notice. अगर आपको ट्रेनिंग में कोई ऐसी चोट लग जाती है, मतलब कुछ ऐसा हो जाता है जिसके बाद आप ट्रेनिंग नहीं कर पाओगे, तो आपको बिना किसी नोटिस के वापस घर भेज दिया जाएगा। ये भी इसमें जो इसका आठवां रूल है एच, उसमें लिखा हुआ है दोस्तों कि आपको जो ये जो डिपार्टमेंट आप ज्वाइन कर रहे हो इसमें एक बेसिक ट्रेनिंग यानी एक ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है। अगर ट्रेनिंग टाइम में आपको कुछ भी ऐसी चोट वोट लगती है उसके लिए इनकी तरफ से कोई जिम्मेदारी नहीं है। अगर आपको कोई ऐसी चोट लग जाती है उसके बाद में मतलब आप आ, इस जॉब को कर ही नहीं सकते, तो आपको घर भेज दिया जा सकता है बिना किसी नोटिस के, without notice. It will be dealt according to C C S service rule, यानी टेम्परेरी सर्विस रूल के हिसाब से आपको घर भेज दिया जा सकता है अगर आप ट्रेनिंग में आपके कोई बड़ी चोट लग जाती है तो। इसलिए दोस्तों अगर आप अभी फिट है, ट्रेनिंग में फिट रहेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपके चोट लग गई आपको घर भेज दिया, ऐसा नहीं है। ट्रेनिंग में ध्यान भी रखा जाता है पूरा का पूरा, और अगर कोई भी चोट लगती है उसका इलाज हो गया। आपके कहने का मतलब है कि आप ट्रेनिंग कर ही नहीं पाओगे, ऐसी कोई चोट लग जाएगी फिर उसके बाद में आप तैयार ही नहीं हो पाओ, तो उस कंडीशन में डिपार्टमेंट की कोई भी गारंटी नहीं होती है दोस्तों। इसीलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि अगर सेफ है तो सेफ रहिए, किसी के बहकावे में ना आइए, कहीं इधर उधर ना जाइए, कहीं चोट लग गई तो बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाएगी। अगला जो रूल है इसका, authority of the education date of birth caste certificate provide to the shall be verified from the concerned authority in case of any discrepancy found of the, मतलब आपका जो डेट ऑफ बर्थ है या एजुकेशन का जो सर्टिफिकेट है उसको वेरीफाई कराया जाएगा। अगर वो कहीं पे भी गलत पाया गया, your service shall be liable to terminate, मतलब आपको टर्मिनेट कर सकते हैं अगर जो आपने एजुकेशन सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट और डेट ऑफ बर्थ का जो सर्टिफिकेट लगाया उसको वेरीफाई कराने के टाइम अगर कहीं पे भी कुछ भी गलती पाई गई तो आपके खिलाफ कार्रवाई भी हो सकती है कानूनी, आपके करियर की। इसमें लिखा हुआ साफ साफ, you shall also be liable to for action against you as per law, मतलब कानून के हिसाब से जो भी आपके कार्रवाई बनती है वो कार्रवाई हो सकती है। और कार्रवाई के साथ साथ मतलब आपको उसी समय जॉब से निकाल देंगे। क्या क्या है, कास्ट सर्टिफिकेट अगर आपका सही नहीं है तो सही करा लीजिए, पहले बता रहा हूँ मैं, नीचे बता दूंगा अभी इसी वीडियो में कि कौन कौन से कास्ट सर्टिफिकेट आपको लगाने हैं या कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं। तो आपका caste certificate, date of birth बिल्कुल राइट होनी चाहिए और एजुकेशन की जो टेंथ क्लास के आप मार्कशीट लगा रहे हो बिल्कुल एकदम राइट होनी चाहिए। अगर उसमें कहीं पे भी गड़बड़ पाई गई तो आपको सीधा घर भेज देंगे और आपके ऊपर पुलिस कार्रवाई भी हो सकती है, साफ साफ लिखा है। Your joining intimate for the post of constable G D is subject fully all eligible condition including medical fitness, मतलब आपकी ज्वाइनिंग कराई जा रही है as a constable G D यानी जनरल ड्यूटी के लिए सभी एलिजिबिलिटी यानी सभी योग्यताओं के साथ और इंक्लूडिंग मेडिकल मतलब फिटनेस के साथ ही आपकी ये ज्वाइनिंग हो रही है दोस्तों। इसके अलावा You will be in to be pay allowance pension benefits under N C P S, मतलब आपको वो सभी सुविधाएं मिलेगी इसमें ज्वाइन करने के बाद में, जो एन सी पी एस मतलब न्यू कॉन्टेम्परेरी पेंशन स्कीम जो दो हज़ार चार में लगी थी, आपको सभी को पता होगा, सात एक दो हज़ार चार के जो नियम है उसके बाद में जो पेंशन की नई स्कीम आई थी उसके अनुसार आपको वो सभी पेंशन सुविधाएं और पेमेंट सुविधाएं दी जाएगी जो दो हज़ार चार से लगी है दोस्तों। You will be not to resumed of any expenditure for the journey from your home to town to palace of joining, यानी अगर आप अपने घर से जिस जगह पे ज्वाइनिंग करें उस जर्नी के बीच में आपको कोई भी चोट या कोई भी नुकसान हो गई, उसके लिए उस डिपार्टमेंट जिस डिपार्टमेंट को आप ज्वाइन करना चाह रहे हो उसकी तरफ से कोई अदायगी नहीं होगी, कोई हकदार नहीं उनकी तरफ से, मतलब कुछ भी इसकी गारंटी नहीं है आपका ज्वाइन करो तब तक। तो ये इसमें लिखा हुआ है, तो इसलिए आपको जब भी ज्वाइन करने जाओ ट्रेनिंग के टाइम या ज्वाइनिंग के टाइम तो सावधानी बरतें, एक दिन पहले ही निकल जाए घर से और अच्छे से जाए, रिजर्वेशन करके ट्रेनों में फिर ही जाए दोस्तों। In case you do not report by the suspected date mention eight par four below, the offer appointment made you will be deemed to have automatically and no। इसमें लिखा हुआ है कि अगर आप जिस डेट को आपको ज्वाइनिंग दी गई है अगर उस डेट को ज्वाइन नहीं करते हो तो इसके बाद में आपकी कंडीशन वहाँ देखी जाएगी कि उस दिन आप ज्वाइन क्यों नहीं कर पाए। अगर वो वहाँ के ऑफिसर मतलब जो भी डी I ji rank के ऑफिसर होते हैं उनको अगर लगता है कि हाँ भाई ये सच्ची रियल प्रॉब्लम है तो आपको अगली डेट से ज्वाइनिंग करा सकते हैं, नहीं तो ऐसा कोई नियम नहीं है कि आपको ज्वाइनिंग कराए, इसलिए joining date को ही आप चले जाना। अगर इन कंडीशन आप उस दिन नहीं पहुंच पाते हो किसी भी कारणवश तो उसका एक मतलब प्रूफिट रीजन होना चाहिए, तो ही आपको उसके लिए हकदार हो कि वापस ज्वाइनिंग के लिए। ये इसमें साफ साफ लिखा होता है। In case of O B C person the appointment is provisional and is subject the community certificate being the verified. कहने का मतलब इसमें है कि अगर आप ओ बी सी से बिलोंग करते हो और अगर आपका जो सर्टिफिकेट ओ बी सी का लगा है इसमें, लेकिन अगर आप रियल में वेरीफाई के समय अगर ओ बी सी में नहीं पाए जाते हो तो वही है कि आपको मतलब बाहर निकाल दिया जाएगा, साथ में आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। तो सेंट्रल लेवल का जो ओ बी सी सर्टिफिकेट है वो आपके पास में होना चाहिए दोस्तों। इसके बाद में जो लास्ट रूल है इसका वही बात है कि अगर आपका वही पाया गया कि एज वेज वाला उसमें कोई भी मिस्टेक पाई गई, particular of the next of the new with proof age date of birth for the filling various nomination from documents are required, यानी जो एज का जो सर्टिफिकेट जो आप लगाते हो वो बिल्कुल करेक्ट होना चाहिए। अगर उसमें कुछ भी गलती पाई गई तो इसमें भी आपको कोई समाधान नहीं होगा दोस्तों। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ दोस्तों, तो इस वीडियो में मैं आपको बता दिया इसकी टर्म्स एंड कंडीशन क्या क्या है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसके जो सर्टिफिकेट में क्या क्या मतलब आपको चाहिए, वो आपको मैं अगले नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा दोस्तों। तो आप नेक्स्ट वीडियो में बना रहा हूँ जल्दी, आप देख लीजिए। इस वीडियो पे आपको बता दिया कि आपको क्या क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, सारी समझ में आ गई होगी आपको। और टर्म्स एंड कंडीशन जो कंडीशन का जो पेज है ये मैं अपनी उस पर लगा दूंगा दोस्तों।
पोस्ट पे, तो आप वहाँ पे भी जाके इसको पढ़ सकते हो। अब आप बताइए आपको जानकारी कैसे लगी, और अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, और अगर किसी को पर्सनल बात करनी है तो इंस्टाग्राम पे आके बात कर सकता है। जय हिंद, जय।